ओम्त्रम्भकं यजामः सुगंधिंपुष्टिवर्धनम् पूर्वारुकमिवबंधनान मुरुत्योर्मूक्षियमामृतार। भगवान शिव के हर मंदर में लगी भक्तों की भीड। श्रावन मास और इस पावन महिने में मनाय जाने वाले त्योहार सावन सुमबार का संदेशा लेकर आई है। हिंदू पंचांग के अनुसार वर्ष का पाचवा महिना श्रावन मास भगवान शिव की पूजा आरादना का विशेश विदान है। पुरानिक कथाओं के अनुसार चुंकि भगवान विश्नु योग निद्रा में रहते हैं। इसके वज़े से भगवान शिव ही पालन करता होते हैं। यानि सावन के महिनों में त्रीदेवों की सारी शक्तिया भगवान शिव के पास होती है। और इसलिए जो भी भगत शिव जी के अरादना तहे दिल से करता है, उनकी सारी मनोकामनाय पूर्ण होती है। यह महिना भगतों के लिए भोले नात को प्रसंद करने के लिए काफी महत्वपुन तो होता ही है। लेकिन इस महिने के सावन सुमवार की अपनी ही विशेषता है। जो रखती है अविवाहित मैलाएं अच्छे भर के उम्मीद में। लेकिन यहां मन में प्रश्न उठता है कि क्यों शावन मास को कहा जाता है शिव जी का प्रिय है। कथाओं के अनुसार देवी सती जब पुनर जन्म लेकर देवी पार्वती के रूप में आई। तब उन्होंने शिव जी को प्रसंद करने के लिए कठोर तब किया। जिसके परिणाम स्वरूप सावन के महीने में शिव जी और पार्वती मा का विवा हुआ। और इसलिए इस महीने के सारे मंगलवार को मा पार्वती की पूजा अर्जना भी की जाती है। और रखा जाता है मंगल कौरी व्रत। सावन समवान की विधी के बारे में हम जानेंगे पंडित जी से सावन मास सब्सक्राइब करने के लिए नीजर्फ करना चाहते हैं अब दो करने का फन प्राप्त करना चाहता है एक मिट्टी का शिव निंग निर्वान करें पूजा करें तो श्याम को विशिजन करतें शिव का विशिष पुजन होता है शोड़क्चा लेधी बोलते हैं इसको शास्त्रों में इससे दूठ दही शकर शहर पंचावत गंधोदर इत्र और भान दन्य के रस्ते हम लोग प्रतिवी नहीं प्रतिवी नहीं है अगर चोटा पुजन करना चाहते हैं कि हम मेहने भर पुजन करें बगवान शिव का चोटे श्रावन के महीने में शिवलिंग पर जल अर्पन करना थता उनका अभिशेक करना शिव अराधना में महत्वपुन स्थान रखते हैं और यह मानिता आती हैं दो गटना क्रमों से कहा जाता है सावनमास में ब्रह्मान को बचाने हैं तू समुद्रमंतन से निकले विश्व को शिव जी ने ग्रहन तो किया था लेकिन विश्वरन करने के बाद शिव जी के शरीर का तापमान अद्दम्य तरीके से बढ़ता चला गया उस बढ़ते तापमान को रोकने है तू किया था देवताओने जल अर्पन वही यह भी माना जाता है कि इसी महीने शिव जी धर्ती पर बढ़ा रहे थे अपने ससुराल का विचरन करने जहां उनका अभिशेक किया गया था अपने भोलेनात को प्रसंद करने के लिए भक्तगन भी काफी अनुठे वनिराले कारे करते हैं और उनमें से एक है कावड यात्रा के सिरिया रंग में रंगे कांधे पर कावड रख कर भक्तगन मीलों की आत्रा तै करते हैं कावड के जल से भगवान शिव का अभिशेक करने के लिए पौरानिक कथाओं के अनुसार पुरा महादेव को प्रसंद करने के लिए भगवान परशुराम ने शुरू की थी कावड यात्रा जहां उन्होंने गड मुक्तेश्वर से गंगाजल लेकर किया था जलाबिशेक आज के लिए बस इतना ही हम मिलते हैं आपको अगली धरुहर में कर दो